यूं तो भारत में गड़ेश भगवान के करोडो मंदिर हैं परंतु सिद्धी बिनायक गड़ेश भगवान की कलाकिर्थी को लेकर खास बात ये है कि गड़ेश पिटमा में भगवान गड़ेश की सूर दाई नोर स्थेत हैं इसलिए इस मंदिर को सिद्धी बिनायक कहा गया है दाई तर्बनी सूर सिद्ध मानी जाती है सन 1801 में देववाई पाटिल नाम की खेती करने वाली अमीर महिला ने इस भूकंड को गड़ेश भगवान को समर्पिट किया था देववाई पाटिल नी संतान थी भैस नहीं चाती थी कि उनकी तरह कोई इस्तरी नी संतान होने का दुख छेले गड़ेश भगवान के सम्मुक बैस संतान के लिए रोती थी उसे तो संतान नहीं मिली किंटु उसके तब से कई बांज इस्तरीयों को बच्चों की इकिलकारिय उनके आंगन में सुनने को मिली सरकारी दस्तावेजों के अनुसार इस मंदिर का निर्माव 19 नौंबर सन 1801 को हुआ था परंतु इस मंदिर का चत्रांकन सन 1692 में प्रारम हो गया था इस मंदिर को असली जामा सन 1801 में सिरी मती देववाई पाटिल एबम उनके पती सिरी बिठ पाटिल जी ने लोग पहनाया था लोग प्रियता की मिसाल यह है कि इस मंदर में छोटी सी भगवान गणेश की मूर्ती के चुमकत्व से देश विदेश से करून लोग खिचे चले आते हैं जिस सर्दा और मनोकामना लेकर भगवान के चर्णों में आते हैं बैजरूरी अक्तर से भव्य रूप परदान किया गया है जिसकी अनूटी छवी देखते हुए बंती है दर्शकों को दर्शन करने के लिए लुहे के पाइपों की गैलेरियां मनाई गई हैं ताकि दर्शन सुगमता से हो सकें यह परिसर दिन रात खुला रहता है भगतों के चड़ाव हैं जहां से डलियों में प्रसाद लेकर भगवान को अरपन किया जाता है मंदिर परसर में बाइं रोड संकट मोचक हनुमान जी का छोड़ा सा मंदिर स्तावित है जो काफी सुंदर है यह मंदर दादर बेस्ट में है लोकल ट्रेंस से चलकर दादर आते हैं बहां से टेक्स अच्छा यही है कि आप ब्रस्वतिवार को दर्शन करें इस दिन आपको सुगमता से भगवान के दर्शन हो सकते हैं